राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं यूज़ आपको बताने वाली हूँ। देखिए मौली का धागा हर किसी के पास होता है, तो थोड़ा सा ही चाहिए। मेरे पास ये बड़ा रोल था, इसमें से मैंने थोड़ा सा धागा यूज़ किया है। कुछ पुरानी बैंगल्स का यूज़ किया है, कुछ ये मोती मैंने बनाए थे उनका यूज़ किया है, और इस तरीके से जो गोटा होता है ना उसका यूज़ किया है। तो सभी घर पे पड़ी चीज़ों से देखिए मैंने कितनी प्यारी लटकन का डिज़ाइन बनाया है। बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। सारा वेस्ट मटेरियल मैंने घर का ही यूज़ किया है। बहुत ही ईजी और देखिए कितनी प्यारी लग रही हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीके से बनाना सीखेंगे और आने वाले फेस्टिवल्स में ना आप इनका यूज़ कर सकते हैं। तो एक कार्डबोर्ड लेना है, उस पर एक छोटा सा सर्कल कट कर लेना है। उसके बाद थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़ते हुए एक और लाइन लगा लेनी है। तो हमें यहाँ पे दो सर्कल ड्रॉ करने हैं और उसके बाद ना उसे कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे कट कर लिया तो रिंग जैसी आ गई हमारे पास। अब यहाँ पे दो या तीन जितना भी आपके कार्डबोर्ड की थिकनेस है ना उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे दो या तीन कार्डबोर्ड हम ज्वाइन कर लेंगे। इससे क्या होगा, रिंग हमारी ना थोड़ी मजबूत बनेगी। अब इसमें से थोड़ा सा धागा ले लेती हूँ मैं, ज़्यादा नहीं लगता, ये बहुत कम लगता है। देखिए इतने से धागे में ना पूरा मेरा ये अच्छे से कवर हो जाएगा। तो यहाँ पे मौली में से ना मैंने थोड़ा सा धागा ले लिया और देखिए पूरा ना आपको इसे कवर कर लेना है इसी धागे से। आप चाहें तो ऊन का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत से मेरे व्यूअर्स थे जो कह रहे थे मैम बिना ऊन के कुछ बता दीजिए हमें। उसके बाद यहाँ पे पतले वाली गोल्डन वाली लेस ली है। यहाँ पे अगर आपको ये पतले वाली लेस नहीं मिलती तो आप यहाँ पे जो इससे थोड़ी मोटे वाली होती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी आपको मिल जाए ना लेस, इस तरीके से देखिए जैसे मैं कवर कर रही हूँ ना इस सर्कल को, बिल्कुल ऐसे ही आपको कवर कर लेना है। तो इसे हल्का हल्का हम इस तरीके से घुमाते रहेंगे और पूरा ना हम इसे कवर कर लेंगे। तो बहुत ही आसान है देखिए, सिर्फ आपको ये थोड़ा सा गोटा खरीदना है और ये मोली तो हर किसी के घर में ही होती है, थोड़ी सी आप वहाँ से ले सकते हैं। और बहुत ही प्यारा इसका डिज़ाइन बनता है और बनाना भी आसान है। तो बिल्कुल आराम से देखिए हम पूरा इसको ना रिंग को कवर कर लेते हैं। तो इसे कवर कर लेती हूँ, फिर मैं बताती हूँ आगे हमें क्या करना है। तो देखिए पूरा रिंग को मैंने कवर कर लिया। उसके बाद हमें लेनी है यहाँ पे पुरानी चूड़ियाँ, और पुरानी चूड़ियों को भी ना ये मौली वाले धागे से ही ना मैं कवर कर लूँगी। तो थोड़ा सा मैंने धागा ले लिया और इसे ना हम कवर कर लेते हैं बिल्कुल अच्छे से।
बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने कार्डबोर्ड वाली रिंग को कवर किया था ना, बिल्कुल ऐसे ही देखिए आराम से इसे कवर कर लिया मैंने। एक्स्ट्रा धागे को काटते हुए ना यहाँ पे नॉट लगा देंगे। ऐसे ना मैंने दो रिंग रेडी कर ली हैं। उसके बाद जैसे पहले गोटा लपेटा था ना बड़े वाले रिंग के ऊपर, बिल्कुल वैसे ही ना यहाँ पे भी आपको गोटा लपेट लेना है। ये देखिए इस तरीके से घुमाते हुए। तो इन दोनों चूड़ियों को भी ना मैं इसी तरीके से रेडी कर लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ आगे हमें क्या करना है। तो देखिए ये रेडी हो गई। तो अब हम इसके लिए ना फूल बना लेते हैं गोटे वाले। ये वाले फ्लावर ना आपको मार्केट में भी मिल जाते हैं आराम से, लेकिन मेरे को ये गोटा थोड़ा सस्ता पड़ा था, इसलिए मैंने सोचा गोटे से खुद ही बना लेते हैं। तो बस रनिंग स्टिच करना है और देखिए इस तरीके से ना इसे गोल घुमाते हुए खींच लेना है। तो जितना भी आपका जहाँ पे भी आपका फ्लावर बन गया ना, ये देखिए तो ये फूल कंप्लीट हो गया मेरा। अब जो एक्स्ट्रा गोटा है ना उसे हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ से इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए फूल जैसा बना लेना है। ये फूल ना आपको आराम से रेडीमेड भी मार्केट में मिल जाते हैं, जहाँ क्राफ्ट का सामान मिलता है, तो आप रेडीमेड भी ले सकते हैं या खुद भी बना सकते हैं। देखिए तो मैं और बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने कितने सारे फूल बना लिए हैं। अब इसके ऊपर लगाने के लिए ना छोटे-छोटे पॉम-पॉम्स बना लेती हूँ। ज़रूरी नहीं है आपको पॉम-पॉम ही बनाने हैं, आप यहाँ पे जो मेरे गोल्डन वाले मैंने आपको मल्टी कलर में बीड्स सिखाए थे ना, वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, या अगर आपके पास छोटे-छोटे मिरर पड़े हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे सिंपल तरीका बता रही हूँ, अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो पॉम-पॉम भी बना के आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे ना दो साइज़ के मैं बनाऊंगी, एक थोड़े से बड़े साइज़ के, एक थोड़े से ना छोटे साइज़ के। ये देखिए थोड़ा सा हाथ से घुमाते हुए ना बिल्कुल अच्छे से हम इसे कट कर लेंगे। तो ये बड़ा साइज़ आ गया। एक छोटा सा साइज़ भी बना लेते हैं हम, जो हम जो गोल्डन वाले फ्लावर बनाए हैं ना उसके बीच में लगाने के लिए। तो दोनों साइज़ हमारे यहाँ पे आ गए। इसे भी हम जैसे पहले कट किया था ना बड़े वाला, बिल्कुल वैसे ही कट कर लेते हैं। तो देखिए छोटा सा क्यूट सा पॉम पॉम भी रेडी हो गया है। तो थोड़े से रेडी भी कर लेती हूँ मैं और फिर उसके बाद बताती हूँ आगे हमें क्या करना है। उसके बाद हम यूज़ करेंगे गोल्डन वाले बीड्स। ये मैंने आपको सिखाए हुए हैं, आ, ये आप नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे पॉम पॉम यूज़ कर लिया और ये देखिए तो बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन गया। इसे ना मैं जो मैंने बनाई है ना बैंगल्स, उसके बीच में मैं लगाऊंगी।
तो पॉम पॉम लगा के देखिए मैंने इसे रेडी कर लिया। इन्हें ना ये जो मैंने सर्कल रेडी किया है ना, इनके बीच में लगाएंगे तो बहुत ही प्यारा इनका डिज़ाइन आएगा। अगर आप ये नहीं लगाना चाहते, इसकी जगह मिरर लगा लीजिए। अगर आपके पास शुभ लाभ वाले स्टिकर पड़े हैं ना, तो आप वो भी लगा सकते हैं। जैसे अगर आपके पास पिछले साल की पुरानी लटकन पड़ी हो ना, जिसमें शुभ लाभ लगे हो, वो भी यहाँ पे बीच में आप पेस्ट कर सकते हैं। तो डिज़ाइन को ना थोड़ा बहुत आप अपने हिसाब से, जो भी आपके पास मटेरियल है ना, उसके हिसाब से चेंज कर सकते हैं। तो देखिए कितना कम धागा लगा मेरा, बिल्कुल सारा मेरा धागा भी ऐसे ही पड़ा है। तो आगे हम बीड्स के इसमें डिज़ाइन बनाते हैं। तो ये गोल्डन वाले बीड्स जो मैंने सिखाए थे ना आपको बन, बड़े वाले की कैसे बनाने हैं, वही मैं इसमें यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। इसे बनाने के भी मैंने ना दो तीन तरीके आपके साथ शेयर किए हुए हैं। तो सारी चीज़ें मैंने देखिए घर पे ही बनाई हैं, सिर्फ ये गोल्डन वाले मोती मैंने ख़रीदे हैं मार्केट से, बाकी सारी चीज़ें मैंने देखिए घर पे बनाई हैं। इसका डिज़ाइन भी आप चेंज कर सकते हैं, अगर आपके पास गोल्डन मोती नहीं है, वाइट मोती मोती यूज़ कर लीजिए, मल्टी कलर में मोती यूज़ कर लीजिए। तो देखिए कितनी सारी छोटी-छोटी लटकन मैंने रेडी कर ली। अब इन सबको ज्वाइन करके ना मैं एक बड़ी लटकन बना लूँगी यहाँ पे देखिए। तो ये बहुत ही प्यारा हैंगिंग सा ना हमारे नीचे डिज़ाइन बन जाएगा, ये देखिए। तो ये गोल्डन वाले जो बड़े वाले मोती जो मैंने आपको सिखाए थे ना, उसी से मैंने ये डिज़ाइन बनाया है। तो आप ये वाला आइडिया भी ना ट्राई कर सकते हैं देखिए। बस अब इन सबको जोड़ के ना हम अपनी लटकन को रेडी कर लेते हैं। तो डिज़ाइन आप अपने हिसाब से बीड्स का चेंज कर सकते हैं। बीच में पॉम पॉम डाल दिए, उसके बाद फिर बीच में बीड्स डाल दिए। उसके बाद ये जो हमने बैंगल से रेडी किया था ना, इसके साथ ना हम इसे यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे देखिए। तो बैंगल के बीच में से निकाल के ना बिल्कुल अच्छे से टाई कर लेते हैं। तो बस इसी तरीके से ना पूरा हम इसे ज्वाइन कर लेंगे और ये हमारी देखिए प्यारी सी लटकन बननी शुरू हो गई है। तो इस तरीके के वॉल हैंगिंग्स ना आप आराम से घर पे बना सकते हैं। और किसी ने मुझसे पूछा था सेल करने के लिए, तो आप इन्हें ना अपने सेल भी कर सकते हैं। और इसका प्राइस क्या रखना है वो आप अपने एरिया के हिसाब से रख सकते हैं, मार्केट में जो भी प्राइस हो ना उसके हिसाब से। तो देखिए बहुत ही प्यारा इनका डिज़ाइन लग रहा है। तो पूरा ना मैं इसे इसी तरीके से बना लूँगी। तो घर में पड़ी चीज़ों से अगर आप सिंपल सा कोई वॉल हैंगिंग बनाना चाहते हैं ना डेकोरेशन के लिए, तो आप ये वाला आइडिया ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही प्यारा इसका डिज़ाइन लग रहा था। तो अभी इसे मैं पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको ना इसका एक बार फाइनल लुक दिखा दूँगी। तो जितना लंबा आपने बनाना है उसके हिसाब से आप इसमें ना बीड्स कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए।
तो बस अब ऊपर की तरफ ना यहाँ पे हम छोटा सा हुक बना देंगे इसे हैंग करने के लिए। और ये देखिए हमारा प्यारा सा लटकन का डिज़ाइन हो चुका है कंप्लीट। तो कितना प्यारा डिज़ाइन आया है देखिए, नीचे ये गोल्डन वाले बीड्स जो मैंने बनाए थे वो लगा दिए, उसके बाद पॉम पॉम, उसके बाद चूड़ियों का डिज़ाइन आ गया यहाँ पे। और देखिए कितना प्यारा ये हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। तो आने वाले फेस्टिवल्स में आप ये वाला डिज़ाइन भी ट्राई कर सकते हैं। इसमें आपको मार्केट से ऊन लेने की भी ज़रूरत नहीं है, घर पे पड़ी चीज़ों से ही आप इसे बना सकते हैं। तो आई होप आपको आज की वीडियो भी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। राधे कृष्णा।